Welcome to our channel KV360। ये है क्लास सेकंड की new ncert book sarangi और इसमें आज हम करेंगे इसका आठवां पार्ट teen dost. तो चलिए इसको मिलकर पढ़ लेते हैं, इसके बाद इसके question answers को भी करेंगे। चलिए, बात पुरानी है, तब बस तीन ही रंग थे, लाल, पीला और नीला। लाल रहता था हर लजीज वस्तु में, जैसे टमाटर, सेब, चेरी और आलू बुखारे। पीले ने बनाया था सूरज को चमकदार, जो मुस्कुराकर देता था रोशनी लगातार। फिर आसमान भी नीला था और समुद्र भी, पेड़ों से टपकती बारिश भी नीली ही, ही थी। तीनों पक्के दोस्त थे। एक दिन उन्हें एक कहा, उन्होंने कहा, हमें और दोस्त चाहिए, चलो नए दोस्त बनाएं। और वे निकल पड़े दोस्तों की तलाश में। और देखा क्या हुआ, लाल और पीला साथ चले तो एक नया दोस्त मिला नारंगी। पीले और नीले ने हाथ मिलाया तो एक नया दोस्त मिला हरा। लाल और नीले के पास आते ही एक नया दोस्त मिला बैंगनी। इस तरह उन्होंने दुनिया को बना दिया दोस्ताना और रंगीन। तो ये छोटी सी कहानी है जिसमें केवल तीन रंग इससे पहले थे। कौन-कौन से? लाल, पीला और नीला। जो लाल रंग था वो सभी स्वादिष्ट चीज़ों में पाया जाता था, टमाटर, सेब, चेरी और आलू बुखारे में। पीला रंग क्या था? जो केवल सूरज में था, और सूरज क्या करता था? सभी को मुस्कुरा कर रोशनी देता था। आसमान का रंग उस नीला था और पेड़ से बारिश और समुद्र का भी रंग नीला था। उसके बाद इन तीनों ने क्या कहा कि चलो एक चलते हैं, हम कई नए दोस्त बनाते हैं। फिर दोनों जब जा रहे थे रास्ते, लाल और पीले रंग जा रहे थे, तो उन्होंने जब साथ में चले तो वो क्या बन गए? नारंगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि लाल और पीले को जब मिलाएंगे तो वो नारंगी रंग बना देते हैं। फिर लाल और नील, पीले और नीले ने हाथ मिलाया तो एक नया रंग बना, वो कौन सा? हरा। तो पीले और नीले को अगर मिलाएंगे तो हरा रंग बन जाता है। फिर लाल और नीले को जब मिलाते हैं तो आपस में तो कौन सा रंग बनता है? बैंगनी। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे और एक बार आपको करके देखना है इस तरह से रंग बनते हैं या नहीं। इस तरह उन्होंने दुनिया को क्या बना दिया? रंगीन। तो ये हमारी कहानी हो गई। अब इसके प्रश्नों को देखते हैं। क्या रंगों की तरह आप भी अपने मित्रों के साथ मिलजुल कर रहते हैं? हाँ, हम भी रंगों की तरह मिलजुल कर रहते हैं। फिर अगला प्रश्न है, आप अपने रूठे मित्रों को कैसे मनाते हैं? मतलब आपके अगर अपने दोस्त से अगर लड़ाई होती है तो उनको कैसे मनाते हैं? उनसे बात करके, बात करके अपनी चीज़ों चीज़ों को एक दूसरे से से बांटकर। अगला है, क्या आसमान हमेशा नीला दिखाई देता है? क्या सूरज हमेशा पीला दिखाई होता है? क्या पत्ते हमेशा हरे होते हैं? अपने अनुभवों के आधार पर बताइए। तो यहाँ पर तीन प्रश्न दिए हैं, क्या आसमान हमेशा नीला दिखाई देता है? तो नहीं, आसमान हमेशा नीला नहीं दिखाई देता। नहीं, आसमान हमेशा नीला नहीं दिखाई देता। रात में कैसा दिखाई देता है? काला दिखाई देता है। फिर क्या सूरज हमेशा पीला दिखाई देता है? नहीं, सुबह शाम, सुबह शाम लाल दिखाई देता है। फिर है पत्ते, क्या पत्ते हमेशा हरे दिखाई देते हैं? नहीं, कभी भूरे कभी पीले भी दिखाई देते हैं। अगला है, आप नए मित्र कैसे बनाते हैं? तो नए मित्र आपको अगर बनाना होगा तो सबसे पहले किसी से बात करनी होगी, उनके साथ खेलना होगा, तो धीरे धीरे मित्रता हो जाती है। तो किसी से बात करके और उनके साथ खेलकर खेलकर। अगला है, नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए। कहानी में आए रंगों के नाम लिखो, तो वो हैं लाल, पीला, नीला, हरा, बैंगनी और नारंगी। फिर वाक्य पूरा करें, तीनों रंग पक्के दोस्त थे, फिर उन्हें नए दोस्त नए दोस्त बनाए, क्योंकि क्योंकि उन्हें उन्हें नए दोस्त चाहिए थे। फिर आगे है, विद्यालय में नारंगी, हरी और रंग बैंगनी रंग की वस्तुओं को खोजिए, उनके नाम भी लिखिए। तो नारंगी रंग की जो भी वस्तुएं हैं आपको यहाँ पर नाम लिखना है, हरी रंग की जो वस्तुएं हैं यहाँ पर नाम लिखना है, बैंगनी रंग की जो वस्तुएं हैं उनको नाम लिखना है। तो हरे रंग का आपका बोर्ड हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा बैंगनी की ये चीज़ें आपको अपने क्लास में देखनी है।
इनमें बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि बुक हो सकती हैं, कॉपी हो सकती है, कॉपी का कवर हो सकता है, डस्टर का रंग हो सकता है, आपके चार्ट पेपर का रंग हो सकता है, पेंसिल का रंग हो सकता है, इरेजर का रंग हो सकता है। तो ये जो भी चीज़ें हैं उनको आप ध्यान से देखिए और उसके बाद इन चीज़ों को लिखिए। नारंगी जो चीज़ें हैं नारंगी के नीचे यहाँ लिख दीजिए, जो चीज़ें हरी हैं वो यहाँ लिख देंगे और जो बैंगनी है वो यहाँ लिख देंगे। तो ये क्वेश्चन आपको अपने आप करना होगा क्योंकि आप सभी का क्लासरूम अलग अलग होगा। आइए कुछ बनाएं। मेज पर अखबार बिछा दीजिए, अलग अलग ग्लास कप में तीन रंगों का पानी ले लीजिए, लाल, पीला और नीला। ड्रॉपर की सहायता से रंग की बूंदों को अखबार पर छिड़किए। अलग अलग रंगों की बूंदों को एक दूसरे के ऊपर आसपास छिड़किए और तथा नए रंग बनाइए। आप रंग की बूंदों से डिजाइन भी बना सकते हैं। रंग सभी रंगों को मिलाकर देखिए कौन सा रंग बन रहा। तो ये क्या है, एक एक्टिविटी है जिसमें आपको क्या करना है, तीनों रंग लेने हैं, लाल लेना है, पीला लेना है और नीला लेना है। अब इनको क्या करना है, एक दूसरे से मिलाकर देखना है कि कौन सा रंग बनता है। तो ये एक एक्टिविटी है, आपको करना है घर पर अपने आप। फिर शब्दों का खेल, रंगों के नाम लिखिए। आ की मात्रा वाले तो लाल, लाल, पीला, हरा, क्योंकि इसमें ये देखो आ की मात्रा है, ये भी आ की मात्रा है, ये भी आ की मात्रा है। और भी हो जाएंगे, नारंगी हो जाएगा। तो तीन, दो लाइन दी है तो हमने तीन लिख दिए। फिर भी बिना आ की मात्रा वाले, तो बिना आ की मात्रा वाले कौन सा हो सकता है, हरा, पीला, नारंगी, गुलाबी, इसमें तो कोई है ही नहीं। तो सफ़ेद, सफ़ेद है, इसमें बड़े आ की मात्रा नहीं है। सफ़ेद के बाद कौन सा हो जाए, बैंगनी, बैंगनी भी बड़ी आ की मात्रा नहीं है, बैंगनी, ठीक है। इसके अलावा दो हमें फाइंड करने थे, बाकी आप देखते रहिए। फिर आगे देखते हैं चित्रकारी और लेखन। अपनी पसंद के रंग के बारे में सोचिए, वह रंग आपको किन किन वस्तुओं की याद दिलाता है, उनके चित्र बनाइए, कुछ वाक्य भी लिखिए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर चित्र बनाए, जो भी चीज़ें आपको जिस रंग की पसंद हैं उस रंग के बारे में आपको चित्र बनाना है और फिर यहाँ पर कुछ पंक्तियाँ इसके बारे में लिखना है। चित्र और बातचीत, प्रकृति के रंग। तो यहाँ पर देख रहे हैं ये केले का पेड़ है हरा, ये केला है, ये इल्ली है, ठीक है, ये माली है, ये माली का सिर है, ये खोद रहा है मिट्टी को, ये मिट्टी है, ठीक है। तो इस तरह ये एक पिक्चर है, इसको आपको देखना है। तो इसमें करना क्या, आपको एक कहानी बनानी है और अपने मित्रों को सुनानी है। तो आप बतना बना सकते हैं कुछ भी जो कहानी। एक बार की बात है, एक एक माली मिट्टी खोद रहा था बीज बोने के लिए। वहाँ पर एक हरे रंग की इल्ली आई और वो केले के ऊपर चढ़ने लगी। केले के ऊपर चढ़ी और वो ऊपर चढ़ने के बाद एक गुलाब के फूल के ऊपर गिर गई। इस तरह आप कोई भी छोटी मोटी कहानी बना सकते हैं। तो ये आपको करना है। नेक्स्ट आप देखिए क्या है, ये है भंवरा, सूरजमुखी, केंचुआ, बीज, तरबूज, इन सभी का भी आप इसमें यूज कर सकते हैं कहानी में। तो ये था आज का पार्ट। I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank.